आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ऐसी मज़ेदार लाजवाब रेसिपी जिसे देखकर ही आपके मुंह में पानी आ जाए। और वैसे भी सर्दियों का सीज़न आ रहा है तो कुछ मज़ेदार सा खाने का तो मन करेगा ही। अस्सलामुअलैकुम, welcome back to Zaika apne kitchen ka। तो चलिए देर किस बात की, इसको बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक कप के करीब बेसन और अब हम ले लेंगे यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल। मिक्सिंग बाउल में हमने जो एक कप बेसन लिया था वो हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो जो हमने बेसन था वो इसमें ट्रांसफ़र कर दिया है और इसमें अब हम ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ की हमने प्याज ली थी, उसको यहाँ पर हमने फाइन चॉप कर लिया है, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और ये जो रेसिपी हम आज बनाने जा रहे हैं ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो जो प्याज थी वो हमने इसमें ट्रांसफ़र कर दी है और इसको यहाँ पर हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसको हाथों की हेल्प से भी मिक्स कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम चम्मच की हेल्प से इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। प्याज में वैसे भी पानी होता है तो ये बेसन में अच्छे से मिक्स हो जाएगी। तो यहाँ पर हम डाल देंगे दो चम्मच के करीब पानी। पानी इसमें आपको ज़्यादा ऐड नहीं करना है, दो चम्मच के करीब हमने पानी ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्याज और जो बेसन है वो अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और बैटर हमारा बिल्कुल परफेक्ट बन चुका है, ना ज़्यादा पतला है ना ज़्यादा गाढ़ा है। इसमें अब हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून के करीब हल्दी पाउडर और इसमें अब डालेंगे हम हाफ टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर और हाफ टेबल स्पून के करीब नमक। नमक डालने से जो प्याज है वो और पानी छोड़ देगी, इसलिए आपको पानी बहुत ही कम इस्तेमाल करना है। और इसमें अब हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून के करीब गरम मसाला और इसमें हम डालेंगे हाफ टेबल स्पून के करीब अजवाइन और यहाँ पर हम डाल देंगे एक पिंच के करीब हींग। और इसमें अब जाएगी हाफ टेबल स्पून के करीब कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को यहाँ पर हमने हाथों से अच्छे से क्रश कर लिया है और इसमें हमने डाल दी है। और जो मसाले हैं उनको यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जो मसाले बेसन प्याज में अच्छे से मिक्स हो जाए इसलिए हमने इसको हाथों से अच्छे से मिक्स करना है। और जो नमक है वो पानी छोड़ेगा, जो बैटर है बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। तो जो हमारा बैटर है बिल्कुल परफेक्ट बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेज की तरफ। तो यहाँ पर हमने ले लिया है एक स्टेनर और इस स्टेनर पे हम लगा लेंगे ऑयल। यहाँ पर हम एक ब्रश की हेल्प से इसको अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेंगे ताकि जो हम बनाने जा रहे हैं वो इसमें चिपके नहीं। और यहाँ पर हमने स्टेनर को ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है और हाथों में भी हल्का सा ऑयल लगा लिया है ताकि जो बैटर है वो हमारे हाथों में चिपके नहीं। अब हम क्या करेंगे, जो हमने बैटर तैयार किया है उसके हम छोटे-छोटे से बॉल्स बना लेंगे और हाथों में ऑयल लगा लेना है ताकि जो बैटर है वो हमारे हाथों में चिपके नहीं। और ये बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम आपको बनाकर दिखा रहे हैं, ये बहुत ही आसानी से बॉल्स बन जाती हैं। और इसे हम सिर्फ पकाएंगे एक साइड से, हमें दूसरा साइड इसका नहीं पलटना होता है। और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी है, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो जो सारी बॉल्स हैं वो हमने यहाँ पर बनाकर रख ली हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से बनकर तैयार हो जाती हैं और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो यहाँ पर हमारी जो बॉल्स हैं वो बिल्कुल रेडी हो चुकी हैं। तो यहाँ पर हमने गैस पर एक कढ़ाई रख दी है और इसमें हमने एक लीटर के करीब पानी डाल दिया है और पानी को हम अच्छे से बाउल होने देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पानी में काफ़ी अच्छे से बाउल आ चुका है। तो जो हमने स्टेनर में अपनी जो बॉल्स बना के रखी थी वो हम इस पर रख देंगे ताकि ये अच्छे से स्टीम हो जाए। और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती हैं क्योंकि हमने इसको स्टीम करना है।
और इसको अब हम एक थाली से कवर कर देंगे ताकि ये अच्छे से स्टीम हो जाए। अब हम क्या करेंगे, इसको 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर कवर करके पकाएंगे। तो यहाँ पर हमारे 10 मिनट हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसको खोल कर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से स्टीम हो चुकी है, लेकिन हम इसको चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम ले लेंगे एक चाकू। आप चाहें तो कोई टूथपिक या कोई चम्मच ले सकते हैं, तो उसकी हेल्प से हम इसको चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है। अगर ये चिपक रही है तो इसका मतलब है ये अंदर से पकी नहीं है, लेकिन ये काफ़ी अच्छे से अंदर से पक गई हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से हट भी रही हैं, क्योंकि हमने इस पर ऑयल लगाया था स्टीनर पे, तो इसको हटाने में भी हमें परेशानी नहीं होगी। तो यहाँ पर आप देखिए काफ़ी अच्छे से पक गई हैं और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी बनकर तैयार होंगी। और ये जो बॉल्स हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होती हैं। आप इन्हें ऐसे भी खा सकते हैं कि स्टीम की हुई इतनी अच्छी लगती हैं, आप चाहें तो इनको फ्राई भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम इनको निकाल लेंगे एक एक करके। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर हमने गैस पर एक कढ़ाई रख ली है, इसमें हमने टू टेबल स्पून के करीब कुकिंग ऑयल डाल दिया है। कुकिंग ऑयल को यहाँ पर हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। तेल हमारा काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो इसमें अब हम डाल देंगे गरम मसाले। तो यहाँ पर हमने ली है एक बड़ी इलायची, चार पांच काली मिर्चें, एक पिंच के करीब हमने हींग ली है, आधा चम्मच के करीब सौंफ ली है और आधा चम्मच के करीब जीरा लिया है। और यहाँ पर हमने एक साबित लाल मिर्च ली है जिसको दो टुकड़ों में हमने काट लिया था। और यहाँ पर हमने आधा चम्मच के करीब जो साबित धनिया होता है वो लिया है। और इन सारे मसालों को हम तेल में डाल देंगे और अच्छे से क्रेकल होने तक पकाएंगे ताकि इनका जो फ्लेवर है वो तेल में काफ़ी अच्छा आ जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मसाले हैं वो काफ़ी अच्छे से क्रेकल हो चुके हैं। तो इसमें अब हम डाल देंगे वन टेबल स्पून के करीब लहसुन अदरक का पेस्ट और इसको इसमें डालने के बाद इसको यहाँ पर हम भून लेंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए ताकि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से लहसुन अदरक का जो पेस्ट है वो भुन चुका है। तो इसमें अब हम ऐड कर देंगे एक बड़ी प्याज जिसको हमने फाइन चॉप कर लिया था, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। प्याज को यहाँ पर हमें अच्छे से ब्राउन होने तक भून लेना है। तो यहाँ पर आपको मैं याद दिला दूं कि अगर आपने हमारे चैनल Zaika apne kitchen को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जाइए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्याज जो है हमारी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है और ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। तो यहाँ पर हम इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा टमाटर जिसको हमने यहाँ पर फाइन चॉप कर लिया था, वो हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से हम यहाँ पर मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमारा टमाटर है वो काफ़ी अच्छे से गल जाए। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टमाटर हमारा जो मसालों के संग काफ़ी अच्छे से गल चुका है। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर जो रेसिपी है बहुत ज़्यादा हेल्दी इसलिए भी होती है, जो हमने बॉल्स बनाई हैं उनको हमने यहाँ पर फ्राई नहीं किया है, सिर्फ स्टीम किया है। और यहाँ पर हमने जो टमाटर इसमें ऐड किया था वो काफ़ी हद तक इसमें गल चुका है और तेल भी सेपरेट हो गया है। और इसमें हम डाल देंगे कुछ बेसिक मसाले। तो यहाँ पर हमने लिया है वन टेबल स्पून के करीब लाल मिर्च पाउडर, वन फोर टी स्पून के करीब हल्दी पाउडर और यहाँ पर हमने लिया है वन टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर। और इसमें अब हम ऐड कर देंगे हाफ टेबल स्पून के करीब नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और इसमें हम ऐड कर देंगे हाफ टेबल स्पून के करीब गरम मसाला। और इसमें अब जाएगी हाफ टेबल स्पून के करीब कसूरी मेथी, जिसको हमने यहाँ पर अच्छे से क्रश करके इसमें डाल दिया है और इसका जो फ्लेवर है वो काफ़ी अच्छा आता है। और जो मसाले हमने डाले हैं उसको यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसालों को यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं, लेकिन प्याज टमाटर में अपना पानी होता है तो ये काफ़ी हद तक जो मसाले हैं वो भुन जाते हैं इनके संग। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा मसाला है काफ़ी अच्छे से भुन रहा है और तेल भी सेपरेट हो रहा है। और अगर आपको यहाँ पर हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ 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 आप हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और अगर नहीं पसंद आ रही है तो आप इसको डिसलाइक भी कर सकते हैं। और इस रेसिपी का टेस्ट और ज़्यादा डेवलप करने के लिए हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच के करीब मलाई। ये हमारी फ्रेश मलाई है, आप इसकी जगह चाहें तो दही भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर मलाई का यूज़ किया है और इससे इसका जो टेस्ट है वो काफ़ी अच्छा आता है। और गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो कर देना है। लो फ्लेम पर हम इसको मसालों को पकाएंगे ताकि जो हमारी मलाई है वो फटे नहीं। आप इसकी जगह दही का भी यूज़ करें तो भी आपको गैस की फ्लेम जो है बिल्कुल लो रखनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मलाई है और जो मसाले हैं वो काफ़ी अच्छे से भुन चुके हैं और इनका जो तेल है वो काफ़ी अच्छे से सेपरेट भी हो गया है। तो इसमें हम ऐड कर देंगे डेढ़ कप के करीब हम इसमें पानी डाल देंगे। पानी आप अपने हिसाब से भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप अपने हिसाब से पानी डाल दीजिए। तो यहाँ पर मैंने इस हिसाब से पानी डाला है। टोटल इसमें मैंने तकरीबन डेढ़ कप के करीब पानी ऐड कर दिया है और इसको यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें जब अच्छे से बाउल आ जाएगा तो हमने जो यहाँ पर बॉल्स बनाकर तैयार की थी ना, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पर हमने जो बेसन और प्याज की जो बॉल्स बनाकर तैयार की थी ना, वो बिल्कुल अच्छे से स्टीम हो गई हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए काफ़ी अच्छे से ये अंदर से भी पक चुकी हैं, ये बिल्कुल भी कच्ची नहीं है। तो यहाँ पर मैंने आपको इसको तोड़कर भी दिखाया है। तो यहाँ पर हमने जो बॉल्स बनाकर तैयार की थी वो सारी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो सारी बॉल्स हैं वो हमने इसमें ऐड कर दी है। और जो ये रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि बिल्कुल भी कच्ची नहीं है अंदर से और काफ़ी हद तक अंदर से स्टीम हो चुकी हैं। तो यहाँ पर हमने जो सारी बॉल्स थी वो इसमें ऐड कर दी हैं और इसको यहाँ पर हम अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से इसमें पक जाएंगी। आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उतनी ग्रेवी रख सकते हैं। और यहाँ पर हम इसको पाँच मिनट के लिए कवर कर देंगे मीडियम फ्लेम। तो यहाँ पर हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं। तो चलिए अब हम इसको खोल कर देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं माशाल्लाह ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी रेसिपी बनकर तैयार हो चुकी है और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा जो रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपना जो फीडबैक है हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर दें। तो चलिए इसको अब हम डिश आउट कर लेते हैं। और ये लीजिए तैयार है हमारी besan pyaz ki sabji. और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, कोई यकीन नहीं मानेगा कि आपने इसको बेसन और प्याज से बनाकर तैयार किया है। देखने में इतनी ज़्यादा टेम्पटिंग है, खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। सब्ज़ी ऐसी कि मुंह में घुल जाए और मक्खन की तरह ये आपके मुंह में घुल जाएगी। बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है और आप इसे आसानी से बना भी सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रोटी, पूरी, पराठा, चावल के साथ आप अपनी फैमिली के साथ इसको ज़रूर इंजॉय कीजिएगा। और अगर आपको हमारी besan pyaz ki sabji कुछ डिफरेंट लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा और बहुत सारा शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको हमारी रेसिपी डिफरेंट लगी है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और हम आपको ऐसे ही नई यूनिक और डिफरेंट रेसिपी लेकर आपके लिए आते रहेंगे। अगर आपको आज की हमारी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक, कमेंट और अपने बहुत सारे दोस्तों में इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते रहेंगे ऐसी ही नई डिफरेंट और यूनिक रेसिपी के साथ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।